आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी breakfast. और इसके साथ में हम बनाएँगे कोकोनट चटनी। तो चलिए super tasty, super healthy breakfast बनाना हम शुरू करते हैं। मैंने पैन गैस पे रख दिया है और पैन के अंदर डाल देंगे ओट्स। ओट्स मैंने एक कप लिया है। ओट्स मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं और इस तरह से हम ओट्स को चलाते हुए भून लेना है। ओट्स को मुझे भुनने में लगभग दो से तीन मिनट लगे हैं। ओट्स हमारे भुन चुके हैं। ओट्स को हमें पूरी तरह से ठंडा होने के बाद में ही मिक्सर जार में डालना है और इसका हमें एक फाइन पाउडर बना लेना है। ओट्स को हमें मिक्सर में पीस लेना है और इसका एक फाइन पाउडर हमें बना लेना है। इसमें हमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। और ये देखिए पाउडर हमारा तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे डाल देंगे बाउल के अंदर और ओट्स को रख देंगे हम एक तरफ। पैन मैंने गैस पर रख दिया है और इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच तेल। चना दाल डालेंगे एक चम्मच, उड़द दाल डाल देंगे एक चम्मच और राई डाल देंगे हम एक चम्मच। साथ में हम डाल देंगे इसमें कुछ कड़ी पत्ते और कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे हम एक चम्मच। दोस्तों, हम South Indian Style में तड़का लगा रहे हैं। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच अदरक और सभी को तेल में हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और ये देखिए हमारा मसाला तैयार हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर वन फोर्थ चम्मच और इसमें हम डालेंगे कुछ सब्जियां। कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे हम वन फोर्थ कप और मैंने गाजर को कद्दूकस करके डाल दिया है, इसे भी मैंने वन फोर्थ कप डाला है। अब हम क्या करेंगे, सब्जियों को सभी मसालों के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे। सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो जानी चाहिए। और इसमें हम डालेंगे अब सूजी। सूजी मैंने एक कप डाली है। मार्केट में सूजी दो तरह की आती है, एक रवा आता है और एक सूजी आती है, तो आपके पास में जो हो वो आप डाल सकते हैं। सूजी को भी हमें सब्जियों के साथ में दो से तीन मिनट तक भून लेना है। सूजी भी हमारी भुन चुकी है। इसमें हम ऐड कर देंगे ओट्स पाउडर। सूजी के साथ मिलाकर हम सूजी के साथ में इसे भून लेंगे। लगातार चलाते हुए हमें दोनों को भून लेना है। इडली का प्रीमिक्स बनके तैयार हो गया है। आप इसे कंटेनर में भर के रख सकते हैं। सूजी और ओट्स हमारे भून चुके हैं। अब हम इसे बाउल में निकाल लेंगे। दोस्तों, ये इडली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो है, साथ में हेल्दी भी है। और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए आप इसमें ढेर सारी सब्जियां भी डाल सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे दही। दही मैंने एक कप डाला है। मैंने घर का बना हुआ दही लिया है और इसे हम मिला लेंगे। पानी डालकर हम इसका बैटर बना लेंगे। पानी हमें थोड़ा-थोड़ा ही डालना है, एक साथ में नहीं डालना है। मैंने अभी एक कप पानी डाल दिया है और सभी को अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। और हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। और ये हमारा बैटर बनके तैयार हो गया है।
हमें इसे अब रेस्ट दे देना है। दस मिनट हम ढक के रख देंगे, जिससे हमारी सूजी है ना वो फूल जाएगी। इसे रख देते हैं हम एक तरफ और चलिए बना लेते हैं हम कोकोनट चटनी। कोकोनट चटनी बनाने के लिए मैंने जार में डाल दिया है भुनी हुई चना दाल। चना दाल मैंने वन फोर्थ कप लिया है और इसमें हम डाल देंगे ड्राई कोकोनट और सूखे नारियल को भी मैंने वन फोर्थ कप लिया है और मिक्सर जार में डाल दिया है। हरी मिर्च डाल देंगे इसमें हम और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक मैंने आधा चम्मच डाला है। इसमें हम डाल देंगे दही दो चम्मच। दही की जगह आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और डाल देंगे हम थोड़ा सा पानी। पानी मैंने वन फोर्थ कप लिया है। और चटनी को हम पीस लेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। इंस्टेंट कोकोनट चटनी हमारी बनके तैयार हो गई है। चटनी को मैंने बाउल के अंदर निकाल लिया है। अब हम लगा लेंगे तड़का। तड़के के लिए मैंने पैन में डाल दिया एक बड़ा चम्मच तेल। इसके अंदर हम डाल देंगे राई और राई को तड़कने देंगे। राई मैंने वन फोर्थ चम्मच डाली है। कड़ी पत्ता डाल देंगे और सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। तड़का हमारा तैयार हो गया है। तड़के को हम डाल देंगे चटनी के अंदर। कोकोनट चटनी बनके तैयार हो गई है। इडली का साँचा ले लिया है और इसके अंदर हम तेल लगा लेंगे। अगर आपके पास में साँचा नहीं है तो आप कटोरी भी ले सकते हैं। दस मिनट हो चुके हैं हमारे बैटर को। बैटर हमारा काफ़ी थिक हो गया है। इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी मैंने एक कप डाला है और इसे हम मिला लेंगे। मुझे बैटर ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो इसके अंदर मैं और पानी डाल दूँगी। मैंने बैटर में वन फोर्थ कप पानी और ऐड कर दिया है और सभी को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। बैटर हमारा ना ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। देखिए बस इस तरह से होना चाहिए। इसमें हम डाल देंगे नमक। नमक मैंने आधा चम्मच डाला है। आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल दें और नमक डाल के हम मिला लेंगे। इसमें हम डालेंगे इनो। इनो डाल देंगे हम आधा चम्मच। इनो की जगह बेकिंग पाउडर भी ले सकते हैं। बेकिंग पाउडर आधा चम्मच डाल देना है और थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम फॉर्मेट कर लेंगे और अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। इडली का बैटर बनके तैयार हो गया है। बैटर के अंदर हम डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। धनिया डालकर हम इसे मिला लेंगे। दोस्तों, ये इडली चटनी के साथ में ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप ज़रूर इसे ट्राई करें। बैटर हमारा पूरी तरह से तैयार हो गया है। बैटर को इडली मोल्ड के अंदर हम डाल देंगे। चाहे तो आप कटोरिया भी ले सकते हैं। कटोरी के अंदर तेल लगा के बैटर को डाल दें। मोल्ड को मैंने भर दिया है बैटर से। बैटर को हमें ज़्यादा नहीं भरना है और स्टैंड को हम रख देंगे इडली मेकर के अंदर। ढककर हम इडली को 10 से 15 मिनट तक पका लेंगे। इडली को हमें हाई फ्लेम पर पकाना है। 15 मिनट हो चुके हैं, इडली हमारी तैयार हो गई है।
इडली स्टैंड को हम निकाल के पूरी तरह से ठंडा होने देंगे और इस तरह से हम इडली को निकाल लेंगे। देखिए इडली कितनी सॉफ्ट बनी है, मैं इसे आपको पास से दिखाती हूँ। और इसे चटनी के साथ में गर्मा गर्म सर्व करें। दोस्तों, एक बार आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करके देखें और कैसी बनी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर से ज़रूर करें।